सब लोग घोषणा पत्र जारी करते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी बता रही है कि हम घोषणा पत्र जारी नहीं करते, हम कोई घोषणा नहीं करते, हम संकल्प लेते हैं कि ये काम करेंगे। तो जो उनका संकल्प पत्र है उनके अंदर मुख्य जो बिंदु है वो आपको मैं बता रहा हूँ, जिसके जिसके अंदर प्रदेश के सभी गरीब परिवारों की छात्राओं को केजी से लगाकर पीजी तक मुफ्त गुणवत्तापूर्ण शिक्षा भी प्रदान करेंगे। जिनमें महत्वपूर्ण पॉइंट है वो मैं आपको बता रहा हूँ, और जिसमें अगला एक पॉइंट और बता रहा हूँ, जिसके प्रत्येक जिले के अंदर महिला थाना और हर पुलिस स्टेशन के अंदर महिला डेस्क और सभी प्रमुख शहरों में एंटी रोमियो स्क्वाड का गठन करेंगे। ये भारतीय जनता पार्टी का एक संकल्प पत्र है, जिनके कुछ पॉइंट है जो जिस प्रकार बाकी पार्टियों के घोषणा पत्र होते हैं और घोषणा करते हैं, उसी प्रकार इनकी एक घोषणा नहीं, एक संकल्प समझ लीजिए। जैसे ही भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी तो ये संकल्प पूरे करेंगे। जिनमें से अगला है प्रदेश में पंद्रह हजार डॉक्टर और बीस हजार पैरामेडिकल स्टाफ की नई नियुक्तियाँ करेंगे और गेहूं का न्यूनतम समर्थन मूल्य के ऊपर बोनस देकर सत्ताईस सौ रुपये प्रति क्विंटल पर खरीद करेंगे और पर्यटन कौशल कोष बनाकर पाँच लाख युवाओं को प्रशिक्षित कर रोजगार एवं स्वरोजगार का अवसर प्रदान करेंगे। लखपति दीदी योजना के अंतर्गत छह लाख से ज़्यादा ग्रामीण महिलाओं को कौशल प्रशिक्षण प्रदान करेंगे। कांग्रेस राज में नीलाम हुई किसानों की जमीन का उचित मुआवजा देने के लिए एक मुआवजा नीति लाएंगे। आईआईटी के तर्ज पर राजस्थान इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एवं एम्स के तर्ज पर Rajasthan institute of medical science स्थापित करेंगे। लाडो प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत बालिका के जन्म पर दो लाख से सेविंग बॉन्ड वित्तीय सहायता प्रदान करेंगे। शेखावटी, ढूंढाड़, ब्रज, हाड़ौती, मेवाड़, मारवाड़, अजमेर और बीकानेर में 800 करोड़ के निवेश के साथ क्षेत्रीय विरासत क्षेत्र स्थापित करेंगे। पीएम किसान सम्मान निधि की राशि को बढ़ाकर बारह हजार करेंगे। आर्थिक रूप से कमजोर परिवारों के छात्रों को यूनिफॉर्म आदि के लिए बारह सौ रुपये की वार्षिक सहायता भी प्रदान करेंगे। पीएम उज्ज्वला योजना के सभी गरीब परिवारों की महिलाओं को चार सौ पचास रुपये में सिलेंडर प्रदान करेंगे। मानगढ़ धाम को भव्य ट्राइबल डेस्टिनेशन के रूप में विकसित भी करेंगे। मुख्यमंत्री फ्री स्कूटी योजना के अंतर्गत बारहवीं पास करने वाली मेधावी छात्राओं को स्कूटी देंगे। प्रधानमंत्री ग्रामीण कल्याण योजना के लाभार्थियों को पाँच साल तक मुफ्त राशन प्रदान करेंगे। हर बेघर को अपना घर देने के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना के साथ मुख्यमंत्री आवास योजना की शुरुआत करेंगे।
प्रदेश के युवाओं को अगले पाँच वर्षों से 2.5 लाख सरकारी नौकरियाँ भी प्रदान करेंगे और चालीस हजार करोड़ के निवेश के साथ भामाशाह हेल्प इंफ्रास्ट्रक्चर मिशन शुरू करेंगे।
और उसके पैसे क्या क्या मतलब से मिल सके को।
भाजपा ने जो ये संकल्प पत्र जो घोषित किया है, इनका ये क्यूआर कोड है, आप इस क्यूआर को स्कैन करके पूरा डाउनलोड कर लीजिएगा और आराम से इसको पूरा पढ़ के आपको पता चल जाएगा कि किस प्रकार के छोटे-छोटे बिंदुओं को इस संकल्प पत्र के अंदर ऐड किए गए हैं।